जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती।
मैं जगत चक्रवर्ती।
अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं। आज के हमारे वीडियो में हम बात करेंगे श्री क्षेत्र की क्षेत्राधीश्वरी Maa Vimala और मंदिर के बाहर जो उनकी प्रतिनिधि है Maa Kakudikhai, उनके विषय में आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। वैसे भी दोनों देवियों के बारे में हम पहले भी वीडियो डाल चुके हैं, क्योंकि ये दुर्गा पूजा के विषय में एक विशेष सीरीज है हमारी, तो इसलिए हमने Maa Vimala के बारे में फिर से एक वीडियो बनाया है, जिसमें सिर्फ मंदिर में शारदीय दुर्गा पूजा में क्या होता है उसके बारे में ही जानकारी रहेगी। जिस तरीके से उड़ीसा में 16 दिन की दुर्गा पूजा होती है और मंदिरों में वो शुरुआत हो गई है, क्योंकि जो देवी मंदिर है वहाँ पर 16 दिन की पूजा होती है, तो Maa Vimala के पास भी 16 दिन की ही दुर्गा पूजा होती है। और सहस्र कुंभाभिषेक जो द्वितीय अष्टमी है उस दिन से शुरुआत हो जाती है और उस पूजा की जो पूरा दारोमदार है वो गजपति महाराज जी के ऊपर होता है। ये उनकी तरफ से विशेष पूजा की जाती है, क्योंकि जब राजतंत्र था, राजाओं का शासन हुआ करता था, तो शक्ति उपासना एक विशेष महत्व रखता था और उड़ीसा शक्ति उपासना का प्रमुख केंद्र था। खासकर विरजा क्षेत्र जहाँ पर माँ बिरजा की पूजा होती है और विमला क्षेत्र जहाँ पर Maa Vimala की पूजा होती है। तो ये जो 16 दिन की दुर्गा पूजा होती है वो सबसे प्रमुख पूजा होती है शक्ति क्षेत्र में। कुछ एक मंदिरों को छोड़ के बाकी सारे मंदिरों में एक जैसा ही पूजा होता है। जितने सारे शक्ति क्षेत्र हैं सब में एक जैसा ही पूजा होता है, 16 दिन की पूजा। लेकिन जो Maa Vimala का मंदिर है वहाँ पर षोडशोपचार पूजा में महिलाओं का प्रवेश वर्जित है, जो कि दूसरे शक्ति पीठों में नहीं है। और एक विशेष पूजा माँ के यहाँ पर होती है, वो है दुर्गा माधव की उपासना, जो कि Maa Vimala मंदिर में होती है, वो किसी दूसरे मंदिर में नहीं होती। महिलाओं का ना प्रवेश और दुर्गा माधव उपासना, ये दो चीज़ें हैं जो Maa Vimala के मंदिर में होती है इस दुर्गा पूजा के समय, जो कि दूसरे मंदिरों में नहीं होती। बाकी जिस तरीके से मंदिरों में, अलग मंदिरों में पूजा होती है, यहाँ पर भी उसी तरीके से ही पूजा होती है। जैसा हमने कहा कि पूरा दारोमदार महाराज के ऊपर होता है, तो वो श्रोत्रिय ब्राह्मणों को बुलाकर उनको Maa Vimala का पूरा शारदीय दुर्गा पूजा का दायित्व देते हैं। इसी समय में माँ के पास जो भोग लगाया जाता है वो जगन्नाथ प्रसाद नहीं होता। अर्थात आप सबने सुना होगा जगन्नाथ जी के पास भोग लगने के बाद Maa Vimala के पास भोग लगाने के लिए वो प्रसाद आता है, लेकिन दुर्गा पूजा के समय वो नहीं होता। माँ के लिए अलग से रसोई बनाई जाती है जो कि माँ के पास प्रसाद के रूप में लगाया जाता है। और माँ के पास जो पशु बलि है वो दी जाती है इस समय, जो कि राजा अपने तरफ से देते हैं, क्योंकि मंदिर में जो भी ये होता है वो एक ही बार होता है और वो राजा जी की तरफ से होता है। और ये अर्धनिशा राति को दी जाती है जब भगवान जगन्नाथ जी का पहुड़ अर्थात उनका मुख्य द्वार बंद हो जाता है, भगवान जी सोने के लिए चले जाते हैं, उसके बाद ये होता है। लेकिन यहाँ पर थोड़ी गलतफहमी लोगों के बीच में है कि ये Maa Vimala के पास दी जाती है।
असल में ये जो उत्सर्ग है, उनकी जो दो सहचरी हैं, छाया और माया, जो चंडी चामुंडा है, जिनका नाम है छाया और माया, उनको दी जाती है। और जहाँ पर भी दुर्गा पूजा में इस तरीके का कोई विधि है उत्सर्ग करने की, तो वो माँ दुर्गा के लिए नहीं होता, वो उनकी दो सहचरी होती हैं जिनको चंडी चामुंडा कहा जाता है और उनका नाम छाया और माया होता है, उन्हीं के लिए होता है, क्योंकि वो बहुत क्रोधित होती हैं उस टाइम पे, मतलब बहुत गुस्से में रहती हैं, तो उनको शांत करने के लिए ये किया जाता है। और जिनको लोग लगता है कि माँ दुर्गा को ये चाहिए होता है, माँ दुर्गा को कभी ये नहीं चाहिए होता है और ये छाया माया के लिए होता है, तो ये राजा जी की तरफ से दिया जाता है। और क्योंकि इस पीरियड में माँ के पास मच्छी का भोग लगता है, इसीलिए जगन्नाथ प्रसाद Maa Vimala के पास नहीं जाता। तो ये मंदिर के अंदर माँ की पूजा होती है और मंदिर के बाहर जो माँ की प्रतिनिधि हैं वो है माँ काकुड़ी खाई। वैसे माँ काकुड़ी खाई का मंदिर है और वहाँ पर माँ की मूर्ति है, लेकिन जो दुर्गा पूजा होती है वहाँ पर माँ काकुड़ी खाई की मूर्ति बनती है। वैसे पुरी में माँ दुर्गा की जो मूर्ति बनती है उनको दुर्गा नहीं कहा जाता, उनको गोसामणि कहा जाता है। और धीरे धीरे वो गोसामणि से गोसाणी हो गई हैं, लेकिन उनका नाम गोसामणि है। तो जो काकुड़ी खाई गोसामणि है वो Maa Vimala के प्रतिनिधि है मंदिर के बाहर। और जो लोग जगन्नाथ मंदिर में स्थित Maa Vimala के पास विशेष पूजा देना चाहते हैं, लेकिन उनको वो परमिशन नहीं है क्योंकि वो विशेषाधिकार सिर्फ गजपति महाराज जी का है, तो उनके लिए माँ काकुड़ी खाई के पास बंदोबस्त किया गया है, क्योंकि वो Maa Vimala के प्रतिनिधि हैं मंदिर के बाहर। तो जो भी भक्त Maa Vimala जी के पास स्पेशल पूजा करना चाहते हैं वो माँ काकुड़ी खाई के पास कर सकते हैं। वो पूजा सीधे Maa Vimala को स्वीकार होती है। इसीलिए जो भी भक्त मंदिर में Maa Vimala की विशेष पूजा नहीं कर सकते हैं वो आराम से Maa Vimala के जो प्रतिनिधि हैं माँ काकुड़ी खाई, उनके पास पूजा कर सकते हैं, उनके पास उत्सर्ग भी कर सकते हैं। जैसा हमने कहा कि वो पूजा सीधे Maa Vimala को स्वीकार होगी। तो ये थी छोटी सी वीडियो माँ काकुड़ी खाई और Maa Vimala के ऊपर। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली, जय माँ दुर्गा।